हलो एंड विलकम टू संसार ग्रीन और मैं हूँ अनीशा आज मैं आपको बताऊंगी कि आने वाल के इस मन्त में आप गमले में कोन से फूल लगा सकते हैं तो चलिए मैं अपने वीडियो शुरू करती हूँ कार्नेशन या गुलनार गुलनार के बेहत खुबसूरक फूल कट फ्लार के रूप में काफी प्रचलित है यह सफेद, गुलाबी, लाल, पीला, नारंगी आदि कई रंगों में मिलता है यह फूल का पौधा बीजों से आसानी से उग जाता है इनके काले रंग के छोटे बीज होते हैं सामाने तोर पर बीजों को उगने में 3-5 दिन का समय लगता है आप चाहे तो गीले कोकोपिट पर इनके बीज डाल दें पौधा 3-4 इंच का हो जाए तो अलग-अलग गंबले में या अगर क्यारी में लगा रहे हैं तो 10-15 cm की दूरी पर लगाएं इनके बहुत खूब सुरक फूल होते हैं जैविक खाद वाले मिट्टी में अगर लगाएंगे तो धेर सारे बड़े आकार के फूल आएंगे जर्बेरा इन्हें कुफेरू या जूलू नाम से भी जाना जाता है पर जर्बेरा नाम काफी common और पूरी दुनिया में प्रचलित है या फूल लाल, पीला, बैंगनी, गुलाबी, सफेद, नारंगी आधि कई रंगों में मिलता है जर्बेरा के बीच काफी छोटे और रोएदार होते हैं बेहतर होगा आप इनको नर्सरी से तयार पूधा लाकर ही लगाए इनके फूल बहुत खूबसूरत होते हैं और कट फ्लार के रूप में तो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं इसलिए इनकी व्यापक प्यमाने पर खेती होती है जर्बेरा का पौधा वेल्डरिन पॉर्ट में लगाए और जैविक खाद वाली मिट्टे का इस्तिमाल कीजे सबसे अच्छा होगा इन पौधों में रोजाना एक बार पानी दे और जडों में घास ना उगने दे अभी लगाएंगे तो ऑक्टूबर तक फूल आएंगे जैस्मिन या चमेली इनकी खूबसूरत जाड़ी नुमा बेल होती है चमेली के पौधे को कटिंग या लेरिंग से लगाया जाता है इनके सफेद रंग के फूल सुगंधित होते हैं इनकी काफी किसमे हैं इंडोर या आउटडोर दोनों ही प्लांट के तोर पर आप लगा सकते हैं सुगंधित फूलों के कारण इनकी भी खेती की जाती है चमेली अगर आपने गमले में लगा रखा है तो एक पौट अपने कमरे में जरूर रखें यकीन मानिए आपको और किसी भी रूम फ्रेशनर की जरुरत नहीं पड़ेगी लोटस या कमल कमल का पौधा बीजों से उगता है आप चाहें तो चिकनी मिट्टी के पौट में इनके बीज लगा दें और उसे पानी के बड़े टब में डुगो दें बीज से पौधा उगने में तीन से चार हफ़ते तक का समय लग जाएगा आपको अगर रेडी प्लांट मिले तो आप वह भी लगा सकते हैं देखने में खुबसूरत तो ये होते ही हैं आपके घर के लैंड्सकेप को और खुबसूरत बना देंगे कमल के फूल गुलाबी रंग के ही होते हैं सफेद, पीले, नीले रंग के कमल जैसे दिखने वाले फूल दरसल वाटर लिवी या कुमूदिनी के होते हैं लुमेरिया या चंपा या सुगन्धित फूलों वाले पौधे होते हैं आकार में काफी बड़े होते हैं और इन्हें कटिंग से लगाया जाता है फूलों का रंग पीला सफेद गुलाबी लाल आदी होता है आप चाहें तो इन्हें प्रून करके छोटा भी रख सकते हैं और इंडोर प्लांट के तौर पर भी लगा सकते हैं अभी सही समय है इनकी बुच्छे में खिलते हैं और सुन्दर देखते हैं चंपा का पौधा किसी भी तरह की मिट्टी में लग जाता है और लगभग हर तरह की मिट्टी में तेजी से ग्रोव करता है फूलों का रंग सफेद, पीला, बैंगनी, लाल, गुलाबी आदी होता है या छोटे बीजों से उठता है इसमें लगातार फूल खिलते हैं और खिलने के बाद काफी दिनों तक रहते हैं कुल मिलाकर काफी खूबसरत दिखते हैं अगर गमले में आप लगाएंगे तो फूल ज़्यादा दिखेंगे इनके बीजों को उगने में 10 से 15 दिन का समय लग जाता है नॉर्मल वाटरिंग और हलकी उपजाओ मिट्टी इनके लिए अच्छी है कैना, केला फूल या केली यह आद्र जलवायू का पौधा है फूलों का रंग आंतोर पर लाल, पीला, नारंगी आदी होता है इनके पौधे रूट सकर्षते लगते हैं यानि जड़ों से निकालाए छोटे पौधे से नए पौधे तयार होते हैं फूलों के खिलने के बाद फिर से जड़ों में ढहिर सारे नए पौधे आ जाते हैं रोजाना पानी इन पौधों की जरूरत है यह पौधे तक्रीबन 3-4 फूट उचाई के ही होते हैं इसलिए इन्हें आउट्डोर के साथ साथ इंडोर प्रांट के तौर पर भी गंबले में आप लगा सकते हैं हिबिस्कस, गुड़हल या अड़ुल इन फूलों को चाईना रोज, मंदार, जावा कुसुम, आदी नामों से भी जाना जाता है फूल लगभग हर रंग में मिलते हैं लाल, पीला, नारंगी, गुलाबी, सफेडादी इनके आम रंग हैं वैसे इनमें कई वार बीज भी होते हैं पर इनकी कटिंग ही लगाई जाती है इनके पौधे में लगातार फूल आएं, इसके लिए रेगुलर वाटरिंग, कंपोस्ट वाले मिट्टी और धूप जरूरी है मिले बग्स से बचाने के लिए इनके पौट में लहसुन की कुछ कलियां बो दें पौट को हमेशा ही वेलडरन रखें, आने कीटों का प्रभाव होते ही तुरत कीटना सक प्रियोप करें पोटैसियम वाली खाद इनके लिए बहुत फायदे मंद है अगस्त ये अक्टूबर के महिने के बीच साल में एक बार इनकी छटाई यानि की प्रोनिंग जरूरी है इंडिगो या नीला फूल इन फूलो का बोटैनिकल नाम बैप्टीसिया औस्ट्रेलिस है इन्हें वाल्ड इंडिगो या फाल्स इंडिगो भी कहते हैं फूलो करन जी हाँ नाम के अनुसार नीला या इंडिगो ही होता है पर यह वह पौधा नहीं है जिससे नील या इंडिगो मिलता है इन्हें बीज या रूट सकर से लगाते हैं यह वेल्डरिन मिट्टी में लगाईए और पूर क्वालिटी के स्वायल भी इनके लिए काफी होते हैं यह फैबेसी कुल का यानि की मटर के कुल का पौधा है इनको लगाने से मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ती है और मिट्टी उपजाओ हो जाती है फूल लंबी डंडियों पर स्पाइक्स में धेर सारे खिलते हैं इन पौधों को ट्रांस्प्लांटेशन पसंद नहीं है इनकी जड़े 12 फुट गहरे तक जा सकती है और एक फुली बैच्वर प्लांट पर सैक्डो फ्लार्स स्पाइक या डंडिया आती है इन्हें regular watering और धूप जरूरी है प्रूनिंग की इन्हें जरूरत नहीं है रोज या गुलाब बहुत सारे रंग और वराइटीज इन फुलों की उपलब्ध है फूल लाल, पीले, हरे, बैंगनी, काले, सफे, लबबब हर रंग में मिलते हैं भारत में या यूँ कहें कि भारतिय उपमहद्वित में हर जगह ये आसानी से लगाया जाते हैं और प्रचलित भी है गुलाब के लिए रिच और गयनिक खाद वाली मिट्टी चाहिए पॉल रंग होना चाहिए और रोजाना पॉधे को धूप भी मिलनी जरूरी है इन पॉधों को महीने में एक बार रासायनिक या जैविक खाद भी जरूरी है वैसे तोर इन्हें कटिंग, सीड या ग्राफ्टिंग तीनों ही तरीके से लगाया जाता है पर ग्राफ्टिड गुलाब बेस्ट होते हैं सेकेंड आप्शन आप कटिंग का चुन सकते हैं क्योंकि बीच से उगाये गए गुलाब के पॉधे में गुनवत्ता नहीं होती कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? हमें कमेंट करके जरूर बताएए हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए और हाँ जुड़े रहे हमारे साथ क्योंकि हम देंगे आपको हर महिने लगाये जाने वाले फूलों की अग्रिम लिस्ट वीडियो अलर्ट के लिए बेल आइकन भी दबा लीजिए सूया फूल इनका बोटैनिकल नाम कुवामो क्लेट पिनाटा है बेसिकली ये एक तरह की लता है और ये काले बीजों से उगाये जाते है ये बहुत तेजी से बढ़ने वाली लता है जिसमें लाल या गुलाबी रंगे छोटे मगर बेहत खूबसूरत फूल खिलते हैं रोजाना इनमें नए फूल आते हैं फूलों के अलावा इनकी पत्तियां भी काफी शांदार दिखती हैं फूल तक रिवन धाई से 3 सेंटिमीटर लंबे होते हैं इन्हें बरसात में आउटडोर लगाईए कंपोस्ट वाले मिट्टी में लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा बिना ज़्यादा कुछ किये अगले 2-3 महिने तक इनमें धेरो फूल आते रहेंगे गुल महन्दी या बालसंग इन्हें चीरा मीरा भी कहा जाता है और ये बीजों से बड़ी आसानी से उगेंगे आप इनके बीज अभी लगा दें बालसंग के पौधे मध्यमाकार के होते हैं फूल बहुत सारे रंगों में आपको मिल जाएंगे लाल, गुलाबी, सफेद, नारंगी, बैंगनी, नीला लगभग हर रंग के इनके फूल होते हैं और रोजाना धेनो फूल खिरते हैं फूल सिंगल लेर्ड और डबल लेर्ड में भी होते हैं अब इन्हें भी आउटडोर ही लगाईए, बीजों को उगने में 6-8 दिन का समय लगेगा, ये हर तरह की मिट्टी में लग जाएंगे रोजाना पानी इनके लिए जरूरी है, अगर थोड़ी कंपोस्ट दे दें तो क्या बात है सदा बहार, पेरिविंकल या विंका पैसिफिका, छोटे आकार के इनके पौधे होते हैं और ये काले छोटे बीजों से ही उगते भी हैं सदा बहार का पौधा सामान ले या हलकी उपजाओ मिट्टी में बड़ी तेजी से ग्रो करता है और इन्हें रोजाना धेरों फूल खिलते हैं फूल मध्यमाकार के और बेहिसाब रंगों के होते हैं लाल, पीला, गुलाबी, सफेद, मजन्टा, मरून, परपल अधि सारे ही रंगों के सदा बहार आपको मिल जाएंगे आप चाहें तो हर रंग का एक पौधा लगा ले और फूल सालों भर पाएं इनके बीज चार से छे दिन में उप जाएंगे धूप इन पौधों के लिए जरूरी है, आउट्डोर रखें लांटाना या पौटूस वैसे तो ये कटिंग से भी लगते हैं पर अभी अगस्त के महीने में आप इनके बीज भी लगा सकते हैं इनके काले बीज आकार में थोड़े बड़े होते हैं लांटाना या पौटूस का जहाड़ी नुमा पौधा होता है इनके फूल पीला, सफेद, गुलाबी, नारंगी, लाल आदी रंगों के होते हैं सबसे मज़ेदार बात ये है कि एक ही पौधे पर एक ही गुच्छे में अलग-अलग रंग के फूलों के रंग्स आती है फूल हलके सेंटेट और काले पके फल इडिबल होते हैं पौटूस के बीजों को उगने में 10 दिन तक का समय लग जाता है ये भी लो मेंटेनेंस प्लांट हैं आउट्डोर रखें क्योंकि धूप इनके लिए जरूरी है पैसन फ्लार, क्रिस्न कमल या राखी फूल इनका बोटैनिकल नाम पैसी फ्लोरा है ये बीजों के अलावां कटिंग से भी लगते हैं इनकी बेल होती है इनके फूल एक्स्ट्रीमली ब्योटिफुल होते हैं फूल लभग हर रंग में आपको मिलेंगे लाल, सफेद, गुलाबी, बैंगनी, मरून, स्ट्राइप्ट, डॉर्टेड या चितकबरे भी फूल आकार में काफी बड़े होते हैं और फूलों के खिल चुकने के बाद बड़े आकार के इडिबल यानि की खाने लाइक फल भी इनमें आते हैं पैसन फ्लार के बीज 10 से 12 दिन में उपते हैं इन्हें रिच और्गेनिक सॉयल या कंपोस्ट वाले मिट्टी में लगाईए बेल को फैलने के लिए जगह भी दीजिए कामलता, इनका बोटैनिकल नाम कुआमोकलिट कोसीनिया है और इनकी भी लता होती है इन्हें सिर्फ बीजों से ही उगाया जा सकता है कामलता के फूल लाल या नारंगी रंके होते हैं फूल ट्यूब से पिड होते हैं और बड़े नाजुक से होते हैं एक दिन तक रहने वाले ये फूल रोजाना धेर सारे खिलते हैं इनकी पत्तियां थोड़ी सोड़ी यंदे के पत्तों जैसी दिखती हैं इनकी लता बहुत तेजी से ग्रोव करने वाली होती है इनके बीज हफते भर में ही उग जाते हैं आप लताओं को फैलने के लिए थोड़ा सहारा दें अगले 2-3 महिने खुबसूरक फूल आपका मन मोहते रहेंगे कमल या लोटस कमल हमारा रास्ट्य फूल भी है और ये एक तरह का वाटर प्लांट है वैसे तो इन्हें रूट सकर से भी लगाया जाता है मगर आप बीजों से भी उगा सकते हैं कमल के फूल गुलाबी रंग के ही होते हैं और आकार में बड़े होते हैं संसार ग्रीन देखने वाले दरसकों को लोटस और वाटर लिली में कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए लोटस का बोटानिकल नाम निलंबो निूसिफेरा है जबकि वाटर लिली का निल्फिया है निम्फिया या वाटर लिली कई रंगों के होते हैं जबकि कमल सिर्फ और सिर्फ गुलाबी रंग के होते हैं प्रमल के बीजों को बोने से पहले उनके सिरों को नेल फाइलर से फाइल कर लें या खुरदरी सतह पर थोड़ा सा घिस लें। ऐसा करने से दो हफ़ते में बीज उगाएंगे। रें लिली, इनका बोटानिकल नाम जफाइयन्थस है। ये सागपुल का पौधा है जिसकी लहसुन जैसी कंद भी होती है। इन्हें कंद से या फिर बीजों से दोनों ही तरीके से लगा सकते हैं। इनके फूल लाल, गुलाबी, पीला, सफेद, आधी रंगों के होते हैं। जप्ते बीज हफते भर में ही उग जाते हैं। बीजों को क्यारी करना और स्टोर करना दोनों ही आसान है। फ्लॉक्स या पटुआ। इन्हें बोटानिकल नाम इनका फ्लॉक्स डुमोंड ही है। खुबसूरत फूलों के इन पौधे को बीज से ही उगायाना पड़ता फ्लॉक्स के ट्रॉम्पिट से पर छोटे फूल गुच्छों में खिलते हैं। फूलों का रंग पीला, सफेब, गुलाबी, लाल, बैंगनी आदी होता है। ये फूल काफी लॉंग लास्टिंग होते हैं और इतने फूल खिलते हैं कि पौधा नहीं सिर्फ फूल नजराते हैं। इन्हें रिच और्गेनिक सोयल में लगाईए, पौट को वेल्डरेन रखिए और धूप इनके लिए जरूरी है। बीज 10-12 दिन में उख जाएंगे। नास्ट्रियम या देसी क्रेस। इनका बोटैनिकल नाम ट्रॉपेयोयम है। और इन्हें इंडियन क्रेस कहा जा सलाद के तौर पर कच्चा या फिर पका के भी इन्हें खाते हैं। इनके फूल आकार में काफी बड़े और अट्राक्टिव होते हैं। इनके बड़े आकार के बीच आप डाइरेक्ट मिट्टी में लगा सकते हैं। ट्रांस्प्लांट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कामपरेटिफली पूर सोयल में इन्हें लगाया जाता है। पॉट को वेल्डन रखें, धूप जरूरी है इनके लिए। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की पेसकस? कमेंट करके जरूर बताइए। खुद भी नए पौध ही लगाईए और वीडियो को लाइक और शेयर करि जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ नई जानकारी के साथ। तिल देन बाबाए।